साथियों नमस्ते। तो आज हम अध्याय पाँच, पौधे एवं जंतुओं का संरक्षण, इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वो पढ़ेंगे। और इससे पहले के जितने भी वीडियोज है, यानी चैप्टर एक से लगाकर चैप्टर चार तक के वीडियोज, वो मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाओ और सारे वीडियोज जो है आराम से देखो। तो यहाँ पर जो हमारा पहला पॉइंट है वो है वनोन्मूलन। तो देखो, अगर हम वनोन्मूलन की संधि विच्छेद करें तो इसका मतलब होता है वन प्लस उन्मूलन। वन का मतलब क्या होता है? जंगल, और उन्मूलन का मतलब होता है खत्म करना, यानी जंगल को खत्म करना। ठीक है, तो इसकी परिभाषा क्या होगी? वनों को समाप्त कर प्राप्त भूमि का अन्य कार्यों में उपयोग करना क्या कहलाता है? वनोन्मूलन कहलाता है। अब वनों को समाप्त करना, इसका मतलब है वन के अंदर जितने भी वृक्ष हैं उनको खत्म करना, है ना, उनकी कटाई करना, पेड़ पौधों की कटाई करना ही वनों को समाप्त करना कहलाता है। तो ये वनों के अंदर जो पेड़ पौधे हैं उनकी हम कटाई क्यों करते हैं, इसके क्या कारण है, वो हमारा अगला पॉइंट है। तो वन में वृक्षों की कटाई के कारण, तो सबसे पहला कारण है कृषि करने के लिए। तो देखो, जंगल के आसपास जितने भी लोग रहते हैं वो क्या करते हैं, कृषि करते हैं, जिससे वो अपनी आजीविका और अपना भरण पोषण करते हैं। और कृषि करने के लिए उनको क्या चाहिए, समतल भूमि चाहिए। तो जहाँ पर पेड़ पौधे होते हैं वहाँ उनकी वो कटाई कर देते हैं, जिनसे उनको समतल भूमि मिल जाती है। और इस वजह से पेड़ पौधों पेड़ पौधों की कटाई होने के कारण क्या होता है, वनों का उन्मूलन होता है। ठीक है, दूसरा कारण है घरों एवं कारखानों का निर्माण। अब घर का निर्माण, तो देखो आज हम जहाँ रह रहे हैं, कई समय पहले वहाँ पर क्या होते थे, जंगल हुआ करते थे, वहाँ पर वृक्ष हुआ करते थे। तो उन वृक्षों की धीरे धीरे हमने कटाई करी, समतल भूमि प्राप्त की और उन पर हमने घर भी बना दिए और कारखाने भी बना दिए। आज भी ऐसा ही हो रहा है, है ना। तो जहाँ घर बनाने हैं वहाँ पर जहाँ पेड़ पौधे लगे होते हैं तो उनकी कटाई कर दी जाती है, तो ये भी एक कारण है। तीसरा है फर्नीचर बनाने के लिए। देखो फर्नीचर किससे बनता है, लकड़ियों से, और लकड़ियाँ कहाँ से मिलती है, वनों से, है ना। तो फर्नीचर बनाने में भी हम क्या करते हैं, वृक्षों की कटाई करते हैं। लकड़ी का ईंधन के रूप में उपयोग, है ना। तो देखो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लकड़ी को जलाकर खाना पकाते हैं या अन्य कार्य में उसका उपयोग करते हैं। तो लकड़ी को हम ईंधन के रूप में उपयोग लेते हैं, तो इससे क्या होता है, वनों की वृक्षों की कटाई होती है। लकड़ी का ये हो गया। फिर है दावानल एवं सूखा। दावानल का मतलब होता है जंगल में आग लगना। ठीक है, तो जंगल में जब आग लगेगी तब हमारे पेड़ पौधे समाप्त हो जाएगा, तब भी हमारा क्या होगा, वनोन्मूलन होगा। सूखा यानी कि जब वृक्षा की वर्षा की भारी कमी हो जाएगी तो वर्षा की कमी के कारण पेड़ पौधे सूख जाएंगे, जिसके कारण भी हमारा वनोन्मूलन यानी जंगल में पेड़ पौधे समाप्त हो सकते हैं। तो ये कुछ कारण हैं जिससे वृक्षों की कटाई या वृक्षों का क्या होता है, वो जल जाते हैं या फिर सूख जाते हैं।
फिर है वनोन्मूलन के दुष्प्रभाव, यानी वनोन्मूलन होने से क्या हानिकारक प्रभाव हो रहे हैं वो हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर पहला हानिकारक प्रभाव है वायुमंडल में CO2 के स्तर में वृद्धि। वृद्धि मतलब बढ़ना, यानी वायु वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ जाती है। अब क्यों बढ़ती है तो इसको समझो। पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्रिया में CO2 gas ग्रहण करते हैं। यदि पेड़ पौधों की कटाई होगी तो CO2 gas का स्तर वायुमंडल में बढ़ता रहेगा। अब इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो, हम जानते हैं कि जो पेड़ पौधे हैं वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ये CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन की मात्रा को छोड़ते हैं, है ना। कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन गैस छोड़ते हैं, ठीक है। तो जब पेड़ पौधे नहीं होंगे तो ये जो हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं वो पौधे ग्रहण नहीं करेंगे। तो जब पौधे ग्रहण नहीं करेंगे तो हमारा जो वायुमंडल है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की गैस की मात्रा जो है वो बढ़ती जाएगी, और ये मात्रा बढ़ने के कारण क्या होगा, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर में वृद्धि हो जाएगी, और CO2 के बढ़ने से हमारा जो वातावरण है वो गर्म होने लगेगा, है ना, यानी भीषण गर्मी होने लग जाएगी। अगला पॉइंट जो है विश्व उष्णन। तो ये विश्व उष्णन किसकी वजह से हो रहा है, हमारे पर्यावरण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ने के कारण हो रहा है। वैसे इसमें क्या लिखा है देखो, वायुमंडल में CO2 की मात्रा में वृद्धि के कारण पृथ्वी के ताप में वृद्धि होती है। पृथ्वी के ताप में वृद्धि के कारण जल चक्र का संतुलन बिगड़ता है और वर्षा दर में कमी आती है, जिससे सूखा पड़ता है। यानी कि जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ जाएगी तो हमारी पृथ्वी का ताप तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, उसके साथ में क्या होगा, जल चक्र का संतुलन बिगड़ जाएगा। यानी जल चक्र का संतुलन का मतलब होता है, हम जानते हैं हमारे यहाँ सर्दी आती है, वर्षा आती है और गर्मी भी आती है, है ना, जिसके कारण ये जल चक्र यानी कि वर्षा चलती रहती है। जहाँ पर बरसात की ज़रूरत होती है वहाँ पर वर्षा होती है, लेकिन जब जल चक्र का संतुलन बिगड़ जाएगा तो वर्षा नहीं होने के कारण वहाँ पर क्या पड़ जाएगा, सूखा पड़ जाएगा। और सूखा पड़ने के कारण क्या होगा, हमें जल नहीं मिल पाएगा, पेड़ पौधों को जल नहीं मिल पाएगा। तो इससे तो बहुत ज़्यादा हानिकारक प्रभाव होते हैं। अगला पॉइंट है वनोन्मूलन से मृदा की जल धारण क्षमता तथा जल के भूमि में नीचे जाने की प्रक्रिया पर विपरीत प्रभाव पड़ता है, जिससे परिणाम स्वरूप बाढ़ जैसी घटनाएँ होती है। यानी कि अगर हम वनों की, वृक्षों की लगातार कटाई करते रहेंगे तो उससे क्या होता है, मृदा की जल धारण क्षमता कम हो जाती है, जैसे जहाँ मिट्टी है, जैसे मान लो ये ज़मीन के ऊपर की मिट्टी है, तो इस मिट्टी में क्या होता है, जल भरण करने की क्षमता होती है, जल को धारण करने की क्षमता होती है, है ना। इसीलिए मिट्टी क्या होती है, उपजाऊ होती है, है ना। तो अगर मिट्टी की जल धारण यानी इसको जल को धारण करने की क्षमता कम हो जाएगी तो ये मिट्टी हमारी क्या नहीं हो गई, उपजाऊ नहीं हो पाएगी। और अगर मिट्टी उपजाऊ नहीं हुई तो वो मिट्टी क्या बन जाएगी, वहाँ की जगह हमारी क्या बन जाएगी, बंजर बन जाएगी। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि वनों उन्मूलन ना हो। अगर वनों उन्मूलन हुआ तो मिट्टी की जल धारण क्षमता कम हो जाएगी, जिससे वो मिट्टी क्या हो सकती है, बंजर हो सकती है। यही नहीं, दूसरा कारण इसने क्या बताया कि जो भूमि में जाने की प्रक्रिया है, जो हमारा जल है वो भूमि के नीचे जाने की जो प्रक्रिया है, उस पर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा। हम जानते हैं कि जहाँ पर वर्षा होती है तो ये वर्षा क्या करती है, भूमि के नीचे चली जाती है। भूमि के नीचे यहाँ पर ये स्टोरेज होती है, है ना, यहाँ पर ये पानी स्टोरेज होता है। जब ज़रूरत होता है हम यहाँ से पानी निकाल कर इसका उपयोग करते हैं, है ना। तो ये स्टोरेज करने की क्षमता जो है इस पर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा। इस पर विपरीत प्रभाव पड़ने के कारण भी हमें जब जल की आवश्यकता होगी तब जल हमें नहीं मिल पाएगा, है ना। तो ऐसे में क्या होगा, तो बाढ़ आने की संभावनाएं बन जाती है। भाई जहाँ पर इसको पानी स्टोरेज होना चाहिए वहाँ पर स्टोरेज नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं जो है ये पानी एक गांव में भर सकता है, और गांव में भर सकता है तो वहाँ बाढ़ भी तो आ सकती है, है ना। तो जहाँ स्टोरेज होना है वहाँ स्टोरेज नहीं हो पाएगा, इस वजह से बाढ़ आने की संभावना बन सकती है। फिर अगला पॉइंट है मरुस्थलीकरण, ये भी अच्छा पॉइंट है। तो इसमें लिखा है पेड़ पौधों की कटाई के कारण मृदा ढीली पड़ जाती है। तेज हवा या जल बहाव से मृदा की उपजाऊ परत बह जाती है, जिससे उर्वर भूमि मरुस्थल में परिवर्तित हो जाती है। देखो क्या होता है कि जैसे मान लो यहाँ पर ये हमारी भूमि है और यहाँ पर बहुत सारे पेड़ लगे हुए हैं, तो जब पेड़ लगे हुए हैं तो इसके आसपास की जो मिट्टी है उसकी पकड़ मजबूत होती है। लेकिन अगर मान लो ये वृक्ष हमने काट दिए तो ये वृक्ष काटने के कारण ये जो मिट्टी होती है वो क्या पड़ जाती है, वो ढीली पड़ जाती है। और जब तेज हवा आती है या बरसात का पानी आता है तो क्या करता है, मिट्टी की जो ऊपर उपजाऊ परत होती है, है ना, वो इस हवा के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर चली जाती है। यानी ये जो मिट्टी है इसका उपजाऊपन जो है वो ख़त्म हो जाता है, और ख़त्म होने के कारण ये क्या हो जाती है, बंजर हो जाती है। और जब ये बंजर हो जाएगी तो क्या बन जाएगी, मरुस्थल बन जाएगी, यानी वो मिट्टी किसी काम की नहीं रहेगी, है ना। तो ये मरुस्थलीकरण भी हो जाता है। कब होता है, जब हम पेड़ पौधों की लगातार कटाई करते रहते हैं।
अगला पॉइंट है वन एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण, यानी कि जो अभी हमने पढ़ा था वो वनों उन्मूलन के दुष्प्रभाव पढ़े थे, ठीक है। और अब हमारा जो पॉइंट है वो है वन एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण। हमें अब पता चल गया कि वन वनों उन्मूलन होगा यानी वृक्षों की कटाई होगी, है ना, तो हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, है ना, उसके हानिकारक प्रभाव होंगे। तो हमें वन का क्या करना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए, वनों को कटाई को रोकना चाहिए। और दूसरा है वन्य प्राणियों का संरक्षण, यानी कि वन के अंदर कुछ वन्य प्राणी जीव जंतु भी रहते हैं, उनका भी हमें क्या करना चाहिए, संरक्षण करना चाहिए। तो इस पॉइंट में लिखा है वनों उन्मूलन के कारण वन एवं वन्य जीवों के अस्तित्व को खतरा है, अतः हमारे व्यक्तिगत प्रयासों, समाज व सरकार वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा हेतु कार्यरत है, है ना। देखो वनों उन्मूलन के कारण क्या हो रहा है, जैसे जैसे वृक्षों की कटाई हो रही है, जैसे जैसे जंगल से पेड़ पौधे समाप्त हो रहे हैं, तो जंगल से पेड़ पौधे समाप्त होने के कारण उसके अंदर जितने भी वन्य जीव रहते हैं, पशु पशु पक्षी जो भी जीव है वो रहते हैं, उनके अस्तित्व को भी खतरा बन रहा है, है ना, यानी उनका भी खतरा बन रहा है। तो इसके लिए हम क्या कर रहे हैं, यानी हमारे व्यक्तिगत प्रयास, हम क्या कर रहे हैं, समाज क्या कर रहा है और सरकार क्या कर रही है, उनको बचाने का प्रयास कर रही है। तो उनको बचाने के जो प्रयास हो रहे हैं उसी को हम क्या कहते हैं, उनका संरक्षण कहते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है वन्य जीव अभ्यारण्य, यानी कि इनके संरक्षण के लिए हम क्या बनाएंगे, वन्य जीव अभ्यारण्य बनाएंगे, सरकार वन्य जीव अभ्यारण्य बनवा बनाएगी। तो पहले हम ये समझते हैं कि वन्य जीव अभ्यारण्य होता क्या है। वह क्षेत्र जहां जंतु एवं उनके आवास किसी भी प्रकार के विक्षोभ से सुरक्षित रहते हैं, जैसे राजस्थान में ताल छापर अभ्यारण्य। यानी कि एक ऐसा क्षेत्र होता है, एक ऐसा बड़ा भूभाग होता है जहाँ पर अनेकों जंतु रहते हैं और उनके आवास रहते हैं। जैसे वो जंतु कहाँ रहते हैं, उनकी गुफा में रहते हैं या किसी वृक्ष के नीचे रहते हैं। तो जो भी उनका आवास है और जहाँ पर ये जंतु रहते हैं वो किसी भी प्रकार के विक्षोभ, विक्षोभ मतलब हलचल, यानी वहाँ पर कोई किसी प्रकार की हलचल नहीं होती है, ठीक है, किसी भी प्रकार की हलचल हम नहीं बनाते हैं, ठीक है, हम उनके आवास और उनके रहने के लिए सुरक्षित जगह का इंतजाम करते हैं, ठीक है, उसी को हम कहते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य। अमूमन हम देखते हैं कि जंगलों में जंगलों में पहले लोग शिकार करते थे, लेकिन हमने क्या कर दिया, शिकार पर बैन लगा दिया, ठीक है। तो ये जो शिकार हो रहा है इसी को विक्षोभ बोलते हैं। तो अब हमें विक्षोभ, किसी भी प्रकार का विक्षोभ वहाँ पर नहीं करना है, ठीक है, तो वह क्षेत्र जहाँ जंतु एवं उनके आवास किसी भी प्रकार के विक्षोभ से सुरक्षित रहते हैं, यानी किसी भी प्रकार का विक्षोभ वहाँ पर नहीं होता है, उनसे वो सुरक्षित रहते हैं। अगर हो भी जाता है तो उनसे उनको सुरक्षित रखना हमारी जिम्मेदारी होती है। ठीक है, जैसे ऐसे वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ मिलेंगे, तो राजस्थान में ताल छापर अभ्यारण्य जो है वो वन्य जीव अभ्यारण्य है और वो कहाँ पर है, चूरू पर है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट है राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि वन और वन्य जीवों के संरक्षण के लिए एक तो वन्य जीव अभ्यारण्य बनाए गए हैं और दूसरा है राष्ट्रीय उद्यान। अब राष्ट्रीय उद्यान क्या है, तो वन्य जंतुओं के लिए आरक्षित क्षेत्र जहां वह स्वतंत्र रूप से आवास एवं प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कर सके, जैसे राजस्थान में केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर। ठीक है, ये राजस्थान में जो केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ पर है, भरतपुर में है। अब इसमें क्या होता है, जितने भी वन्य जीव जंतु है, ठीक है, वहाँ पर वे स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकते हैं, अपना भोजन पकड़ सकते हैं, ठीक है, और अपने जंग आवास में रहते हैं और प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करते हैं। ऐसा नहीं कि हम उनको भोजन ला के देते, नहीं, जैसे वो पहले से रहते आ रहे हैं, जैसे वो अपना भोजन ग्रहण करते हैं, वैसे ही वो प्राकृतिक संसाधनों द्वारा, है ना, खुले स्वतंत्र है और वहाँ पर रह रहे हैं। तो ऐसे क्षेत्र को हमने क्या नाम दे दिया, राष्ट्रीय उद्यान नाम दिया। फिर अगला पॉइंट है जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। वन, वन्य जीव तथा उस क्षेत्र के आदिवासियों के पारंपरिक ढंग से जीवन यापन हेतु विशाल क्षेत्र संरक्षित किए जाते हैं, जो उस क्षेत्र की जैव विविधता एवं संस्कृति को बनाए रखते हैं। अब ये जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र क्या होते हैं, तो देखो इतना बड़ा क्षेत्र भूभाग होता है जिसमें ये हमने ऊपर पढ़ा ना वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान, ये भी इसके अंदर आ सकते हैं। ये इतना बड़ा भूभाग होता है और इसमें कौन-कौन रहते हैं, तो वहाँ के जितने भी वन हैं, वन्य जीव है और उस क्षेत्र में रहने वाले जो आदिवासी लोग हैं वो सभी इस जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र में रहते हैं। ठीक है, और वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर जैव विविधता और संस्कृति हमारी जैसी है वैसी ही हम बरकरार रखते हैं, उसमें किसी प्रकार का हम हस्तक्षेप नहीं करते हैं। ठीक है, तो ऐसे क्षेत्र को चिन्हित किया गया है और उस क्षेत्र को हम कहते हैं जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। जैसे जैसे पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, इसमें सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान तथा बोरी एवं पचमढ़ी नामक दो वन्य अभ्यारण्य आते हैं। यानी ये ऐसा विशाल क्षेत्र होता है जिसमें राष्ट्रीय उद्यान भी आ सकता है और वन्य जीव अभ्यारण्य भी आ सकता है। ठीक है, फिर देखो अगला पॉइंट है, किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले पेड़ पौधे उस क्षेत्र के वनस्पति जात एवं जीव जंतु प्राणी जात कहलाते हैं। जैसे अगर मैं पर्टिकुलर एक जंगल की बात करूं, ठीक है, तो ये मेरा एक विशेष क्षेत्र हो गया और उस विशेष क्षेत्र में जो भी पेड़ पौधे हमें देखने को मिलते हैं उसे हम वनस्पति जात कहते हैं और जो भी जीव जंतु हमें देखने को मिलते हैं उसे हम प्राणी जात कहते हैं। और ये एक विशेष क्षेत्र की बात हो रही है। ठीक है, फिर अगला पॉइंट है विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको समझा, समझना। देखो स्पीसीज का मतलब क्या होता है? स्पीसीज का मतलब होता है जैसे शेर का बच्चा क्या होता है, शेर होता है, है ना। और जैसे शेर है तो जो शेर की जितनी भी प्रजातियां हैं उनके अंदर जनन होता है और जनन होने के परिणाम स्वरूप वैसी ही संतति उत्पन्न होती है। ठीक है, अगर मैं बात करूं शेर और गधे की, तो शेर और गधा दोनों समान जाति के स्पीसीज नहीं हैं। ठीक है, दोनों अलग-अलग जाति के स्पीसीज है। बात समझ में आ गई। अब देखो यहाँ पर इसमें क्या लिखा है, पौधों एवं जंतुओं की वह स्पीसीज जो किसी विशेष क्षेत्र में विशिष्ट रूप से पाई जाती है, विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज कहलाती है, है ना। तो यहाँ पर दो चीज़ें याद रखनी है, एक तो विशेष क्षेत्र में, एक विशिष्ट रूप से पाई जाती है, उसी को हम कहते हैं विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज। जैसे पचमढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में स्थित जंगली आम, तो ये जंगली आम जो है हमें हर जगह नहीं मिलेगा, ये एक विशेष क्षेत्र में ही मिलेगा, उसका नाम है पचमढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। ठीक है, तो ये एक विशेष, अ, क्षेत्रीय क्या हो गया, पेड़ हो गया। उड़ने वाली गिलहरी, तो देखो हमने गिलहरी नॉर्मल तो सब जगह देखी है, लेकिन ये उड़ने वाली गिलहरी उसी क्षेत्र में पाई जाती है। अब उसी क्षेत्र में पाई जाती है तभी इसको हम कहते हैं विशेष क्षेत्र, है ना। ये हर जगह नहीं पाई जाती, उसी विशेष क्षेत्र में पर्टिकुलर ये पाई जाती है। ठीक है, अगला पॉइंट है प्रोजेक्ट टाइगर। तो यहाँ लिखा है बाघों के संरक्षण के लिए सरकार द्वारा चलाई गई योजना, इसे बाघ परियोजना भी कहते हैं। तो प्रोजेक्ट टाइगर क्या है, देखो टाइगर की बहुत ज़्यादा कमी होने के कारण, बाघों की बहुत ज़्यादा कमी होने के कारण उनकी रक्षा करने के लिए एक योजना लाई गई जिसे हम बाघ परियोजना कहते हैं। ठीक है, तो प्रोजेक्ट टाइगर क्या है, बाघों के संरक्षण के लिए सरकार द्वारा चलाई गई योजना को प्रोजेक्ट टाइगर कहते हैं। ठीक है, राजस्थान में रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई थी। अब ये आपको याद रखना है। अगला पॉइंट है राष्ट्रीय उद्यान में मानवीय गतिविधियां जैसे पशु, पशु चराना, अवैध शिकार, जानवर पकड़ना, औषधीय पौधों एकत्रित करना आदि निषेध है। यानी जो राष्ट्रीय उद्यान हमने बनाए हैं, सरकार ने बनाए हैं, उनमें इस प्रकार की गति-, गतिविधियां नहीं की जा सकती। जैसे आप वहाँ पशु नहीं चरा सकते, आप वहाँ पालतू पशु नहीं बना सकते, वहाँ शिकार नहीं कर सकते, जानवर नहीं पकड़ सकते, औषधीय पौधे एकत्र नहीं कर सकते, ये सब वहाँ पर निषेध है, है ना। यानी कि वहाँ पर ऐसा अगर आप करते हो तो आप एक अपराधी गिने जाओगे। ठीक है, फिर अगला पॉइंट है संकटापन्न जंतु। देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, हम ये चीज़ पढ़ रहे हैं कि जैसे वनों उन्मूलन, जैसे जैसे वृक्षों की कटाई हो रही है, वनों का उन्मूलन हो रहा है, वैसे वैसे हमारे जो है बहुत सारे कुप्रभाव पड़ रहे हैं। अब कुप्रभाव क्या पड़ रहे हैं, तो पर्यावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, मरुस्थलीकरण हो रहा है, और ऐसे में जितने भी जीव हैं, पशु पक्षी हैं, उनका भी क्या हो रहा है, उनकी भी असुरक्षा हो रही है। तो इस वजह से हम क्या कर रहे हैं, सरकार क्या कर रही है, उनके लिए वन्य जीव अभ्यारण्य क्षेत्र बना रही है, उनके लिए राष्ट्रीय उद्यान बना रही है, उनके लिए और क्या कर रही है, तो उनके लिए जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र घोषित कर रही है, है ना। तो ये सारी चीज़ें उनके संरक्षण के लिए हो रही है और यही चीज़ हमें यहाँ पर याद करना है। फिर है संकटापन्न जंतु। अब देखो संकटापन्न जंतु किसे कहते हैं, तो वे जंतु जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम होती जा रही है और वे विलुप्त हो सकते हैं, संकटापन्न जंतु कहलाते हैं। जैसे मान लो किसी जंगल में सौ जंगली कुत्ते हैं, कितने जंगली कुत्ते हैं, सौ जंगली कुत्ते, ठीक है, और इस जंगल में कितने होने चाहिए, अस्सी तो लगभग होने ही चाहिए, और अस्सी से यहाँ पर कितने हैं, ज़्यादा है, ठीक है। अब बीस वर्ष बाद में, ठीक है, बीस वर्ष बाद में इन सौ जंगली कुत्तों की संख्या घटकर कितनी हो गई, बीस हो गई। यानी बहुत ज़्यादा तेज़ी से जो जंगली कुत्ते हैं वो मरते जा रहे हैं या फिर उनको मार दिया जा रहा है, और उनकी संख्या घटकर कितनी हो गई, बीस हो गई। होनी कितनी चाहिए थी, अस्सी होनी चाहिए थी, और ये घटकर कितनी हो गई, बीस हो गई। यानी निर्धारित स्तर से भी बहुत कम हो, होती जा रही है। तो इस प्रकार के जो जंतु है इनको हम संकटापन्न जंतु कहते हैं, ठीक है। तो वे जंतु जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम होती जा रही है और वे विलुप्त हो सकते हैं, संकटापन्न जंतु कहलाते हैं, ठीक है। छोटे जीव जैसे सांप, मेंढक, उल्लू आदि आहार श्रृंखला में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, और अगर इनकी संख्या धीरे-धीरे कम होती जाएगी, ठीक है, तो ये आहार श्रृंखला जो है वो भी क्या होती जाएगी, समाप्त होती जाएगी। आहार श्रृंखला का मतलब ये होता है, जैसे हिरण क्या खाता है, घास खाता है, तो घास को हिरण खाता है, हिरण को शेर खाता है, है ना। फिर इसी प्रकार जो सांप है, सांप को बाघ खाता है। तो ये जो है आहार श्रृंखला कहलाती है। और ये जो छोटे-छोटे जीव जंतु है, अगर इनमें से किसी भी एक की संख्या कम हुई तो आहार श्रृंखला समाप्त हो जाएगी, और आहार श्रृंखला का समाप्त होने का मतलब है कि जीवन का जो संतुलन है वो बिगड़ने लग जाएगा। अगला पॉइंट है रेड डाटा पुस्तक। अब रेड डाटा पुस्तक क्या होती है, तो वह पुस्तक जिसमें सभी संकटापन्न स्पीसीज का रिकॉर्ड रखा जाता है, यानी ऐसे जंतु जो संकटापन्न जंतु है जिनकी संख्या निरंतर घटती जा रही है, तो ऐसे जंतुओं की जो स्पीसीज है, इनका हम क्या रखते हैं, डाटा रखते हैं, रिकॉर्ड रखते हैं। तो इन पुस्तकों को हम रेड डाटा पुस्तक कहते हैं, ठीक है। रेड डाटा पुस्तक के बाद में अगला पॉइंट है प्रवासी पक्षी। अब प्रवासी पक्षी क्या होते हैं उसको समझो। ऐसे पक्षी जो उड़कर सुदूर क्षेत्रों तक लंबी यात्रा करते हैं प्रवासी पक्षी कहलाते हैं। यानी कि ऐसे पक्षी जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्या करते हैं, गमन करते हैं। जैसे छः महीने इस जगह रुकेंगे और छः महीने दूसरी जगह रुकेंगे, तो ऐसे पक्षियों को हम प्रवासी पक्षी कहते हैं। अब प्रवास का मतलब क्या होता है? जलवायु परिवर्तन के कारण किसी स्पीसीज का अपने आवास से हर वर्ष विशेष समय में दूसरे आवास पर जाना प्रवास कहलाता है, ठीक है। तो ये प्रवासी पक्षी से ही जुड़ा हुआ है, क्या? प्रवास, ठीक है। जब जलवायु परिवर्तन होता है, जैसे मान लो सर्दियों के मौसम से गर्मियों के मौसम का परिवर्तन होता है, तो कुछ पक्षी ऐसे होते हैं जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, तो उनका ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना ही क्या कहलाता है, प्रवास कहलाता है। अगला पॉइंट है कुरंजा पक्षी। अब ये कुरंजा पक्षी भी क्या है, एक प्रवासी पक्षी है। तो यहाँ लिखा है यह राजस्थान में एक प्रवासी पक्षी है जो फड़ौदी, ताल छापर, केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान में प्रवास करता है या प्रवास होता है, ठीक है। अगला पॉइंट है कागज का पुनर्चक्रण। यानी कि देखो कागज किससे बनता है, सीधी सी बात है पेड़ पौधों से बनता है। तो पेड़ पौधों की कटाई होगी तभी तो कागज बनेंगे। तो हमें इसके कागज़ का क्या करना चाहिए, पुनर्चक्रण करना चाहिए। देखो कागज़ हमारे लिए बहुत उपयोगी है, है ना। कागज़ के बिना हम कोई भी आजकल काम नहीं कर सकते हैं, लेकिन कागज़ का हम कम उपयोग करें जिससे पेड़ों की कटाई कम हो, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, कागज़ का पुनर्चक्रण कर सकते हैं। अब ये क्या होता है, देखो एक टन कागज़ प्राप्त करने के लिए सत्रह विकसित वृक्षों को काटा जाता है, अतः हमें कागज़ को बचाने के लिए उसका पुनर्चक्रण करना चाहिए। फिर है वनों उन्मूलन का स्थायी हल। अब वनों उन्मूलन का स्थायी हल क्या हो सकता है, तो इसके दो हल है। एक तो है पुनर्वन रोपण, यानी आप क्या करो, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाओ, उनका रोपण करो। जैसे आप एक वृक्ष काटते हो तो उसकी जगह पर चार वृक्ष लगाओ, ठीक है। तो ये एक स्थायी हल होगा वनों उन्मूलन का। दूसरो वनों का संरक्षण, यानी वन को रक्षा करो, वन वृक्षों की कटाई होने से उसकी रक्षा करो, जितना हो संभव उसकी क्या करो, रक्षा करो। नोट, नोट क्या है, वनों का संरक्षण एवं परिरक्षण करने के लिए भारत में भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस लागू किया। यानी कि जो वनों का संरक्षण है और उनकी रक्षा करना है तो उसके लिए हमारे देश ने एक कानून बनाया जिसे है कहते हैं भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस, ठीक है। इस कानून का नाम क्या है, भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस। तो इस प्रकार से आपकी ये चैप्टर समाप्त होता है। और अगर मेरी वीडियोज आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। Thank you.